अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, कुछ सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स ने कमेंट करके क्वेश्चंस किया था कि khargosh ek Sal Me Kitne Bacche Dete He. दोस्तों, हम इसी मुद्दे पर इस वीडियो में बात करेंगे। तो साथियों, अगर आप चाहते हैं कि एक मादा खरगोश से आप हर महीने बच्चे लेंगे तो आप ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये बहुत ही गलत बात है। तो क्यों गलत बात है वो भी मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक खरगोश साल में कितने बच्चे देते हैं ये जानने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि खरगोश महीने में कितने बच्चे देते हैं। दोस्तों, एक मादा खरगोश एक महीने में एक से चौदह तक बच्चे जन्म दे सकता है। तो हमारे देश में जो देशी खरगोश मिलते हैं वो एक से आठ बच्चे तक जन्म देता है, कभी कभी एक भी बच्चा जन्म देता है। तो अगर हम इसे एवरेज में हिसाब करेंगे तो एक मादा खरगोश हर महीने पाँच बच्चे जन्म देता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप बारह महीने में बारह बार बच्चे लेंगे तो आप ले सकते हैं, लेकिन यह गलत है, क्योंकि हर महीने बच्चे लेने से खरगोश बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और जो बच्चे जन्म होता है वो भी बहुत वीक होता है और khargosh ke bacche का जो मोर्टेलिटी है वो ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप कभी भी एक साल में बारह बार बच्चे ना लें। तो आप सोच रहे हैं कि एक साल में कितने बार बच्चे लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आप फार्मिंग करते हैं, rabbit फार्मर है, तो आप साल में नौ बार बच्चे लेना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नौ बार बच्चे नहीं लेंगे तो आपको कोई खास प्रॉफिट नहीं होगा। अगर आप खरगोश शौक से पाल रहे हैं तो आप साल में आठ बार बच्चे लेना ज़रूरी है। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, एक मादा खरगोश जब बच्चे जन्म देता है उस वक्त वो दोबारा हिट में आ जाती है। अगर उसी वक्त नर खरगोश साथ में रहेगा और दोनों आपस में मैटिंग करेगा तो वो दोबारा उसी टाइम प्रेग्नेंट होता है। इसलिए मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि प्रेग्नेंट rabbit से मेल rabbit को अलग रखें, क्योंकि एक मादा खरगोश बच्चे जन्म देने से पंद्रह दिन बाद नर खरगोश के साथ दोबारा मैटिंग कराना है। अगर आप इसी तरह बच्चे लेंगे तो आपको एक बार बच्चे लेने से पैंतालीस दिन लगेंगे। अगर हम इसी के ऊपर हिसाब करेंगे तो आप एक साल में आठ बार बच्चे ले सकते हैं। तो आइए हिसाब करते हैं एक साल में कितने बच्चे देते हैं। दोस्तों, अगर आप साल में नौ बार बच्चे लेना चाहते हैं तो आपको बच्चे मिलेंगे नाइन इंटू फाइव, मतलब फोर्टी फाइव बच्चे आपको मिलने वाला है। अगर आप आठ बार लेना चाहते हैं तो आपको फोर्टी बच्चे मिलेंगे। तो इसी तरह अगर आप छः या चार बार साल में बच्चे लेना चाहते हैं तो बच्चे कम होंगे। दोस्तों, मेरे हिसाब से साल में आठ बार बच्चे लेना ही बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आठ बार बच्चे लेने से क्या होता है दोस्तों, खरगोश बच्चे जन्म देने के पंद्रह दिन बाद आप नर खरगोश के साथ मीटिंग कराएंगे तो जो पंद्रह दिन गैप मिलेंगे उस टाइम खरगोश का जो नुकसान हुआ है, मतलब बच्चे देने से जो नुकसान होता है वो पंद्रह दिन में पूरा हो जाते हैं और वो दोबारा बच्चे देने के लिए फिट हो जाते हैं। तो इसलिए मैं पहले ही बताया था कि हर महीने बच्चे लेना गलत है। दोस्तों यही एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देने के लिए आज की वीडियो बनाया गया है। अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। खुदा हाफिज़।